तीन अंक या फिर नंबर को शुभ नहीं माना जाता। तीन अंक को ना सिर्फ़ पूजा पाठ में अशुभ माना जाता है, बल्कि घर के बड़े बुज़ुर्ग यह कहकर साफ़ मना कर देते हैं कि तीन की संख्या में ना तो कुछ दिया जाए और ना ही लिया जाए। इसके अलावा किसी की भी भोजन की थाली में तीन रोटियाँ नहीं परोसी जाती। इस प्राचीन मान्यता को कुछ लोग तो बिल्कुल नहीं मानते, परंतु कुछ लोग मानते हैं और इसका पालन भी करते हैं। आखिर तीन रोटियाँ थाली में क्यों नहीं परोसी जाती? आइए जान लेते हैं इसके कारण। तीन रोटियाँ किसी की भी थाली में रखना मृतक के भोजन के समान माना गया है। थाली में तीन रोटी तब रखी जाती हैं जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और उसके त्रयोदशी संस्कार से पहले उसके नाम की थाली लगाई जाती है। उस दौरान तीन रोटियाँ थाली में रखी जाती हैं। इसे सिर्फ़ परोसने वाला ही देख सकता है, इसके अलावा और कोई नहीं। इसीलिए किसी भी जीवित व्यक्ति को तीन रोटी नहीं परोसनी चाहिए। ऐसी भी मान्यता है कि कोई व्यक्ति थाली में अगर तीन रोटी रखकर खाता है तो उसके मन में दूसरों के प्रति शत्रुता का भाव उत्पन्न होता है और यही कारण है कि थाली में एक साथ तीन रोटी रखने के लिए मना किया जाता है। यह थी हिंदू धर्म की धार्मिक मान्यता। आइए जान लेते हैं इसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या है। विज्ञान की नज़र से देखें तो व्यक्ति को एक साथ ज़्यादा भोजन रखकर कभी नहीं खाना चाहिए। ज़्यादा भोजन करने की बजाय थोड़ा थोड़ा करके खाना चाहिए। एक सामान्य व्यक्ति के लिए एक बार में एक कटोरी दाल, सब्ज़ी, चावल और दो रोटी काफ़ी होती हैं। इससे ज़्यादा भोजन करने पर मोटापा बढ़ जाता है। इसके अलावा अन्य सेहत संबंधी समस्याएँ भी उत्पन्न हो जाती हैं। इसीलिए थाली में हमेशा पहले दो रोटी रखी जाती हैं। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएँ जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।